नमस्कार। एक ऐसी खबर अगर आप समझेंगे, जानेंगे और ध्यान से सुनेंगे तो आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। इस देश में 28,030 इलेक्ट्रल बॉन्ड बेचे गए, एक खरब पैंसठ अरब अठारह करोड़ दस लाख निन्यानवे हजार रुपए इलेक्ट्रल बॉन्ड के जरिए आया। लेकिन आपको पता है कि 2019 में 80 लाख से ज्यादा लोगों की मौत का कारण अपने Bharat देश में साफ हवा और साफ पानी न मिल पाना है। क्या आपको पता है कि 2019 में जो आंकड़े आए थे उससे यह पता चला कि प्रदूषण से हर साल 8 मिलियन लोगों की मौत होती है और उसका सबसे बड़ा हिस्सा Bharat में होता है, VIKSIT BHARAT में। प्रदूषण के मामले में Bharat की स्थिति सबसे ज्यादा खराब है, लेकिन इलेक्ट्रल बॉन्ड में कितने पैसे आए? खरबों के खरबों। जो रिसर्च आया है उसके मुताबिक प्रदूषण से, पॉल्यूशन से 90% मौतें कम आय, मतलब इनकम कम और मध्यम आय वाले देशों में हुई, जिसमें Bharat में 23 लाख लोग गुजर गए, वो टॉप पर था। चीन में 21 लाख लोग मौत के साथ दूसरे नंबर पर आया। सोचिए, लैंसेट एक रिपोर्ट बनाती है, लैंसेट एक विदेशी कंपनी है जो रिपोर्ट बनाती है, उसमें कहा गया है कि खास तौर से जब प्रधानमंत्री ने उज्ज्वला योजना लाया था इस प्रदूषण को खत्म करने के लिए, तो थोड़ी बहुत लगा था कि हाँ बातें बनेंगी, कुछ स्थिति सुधरेगी, लेकिन फिर गैस कनेक्शन दे करके और उसका फिर रिफिल नहीं कराया गया और उसके बाद जो डाटा आया उससे पता चला कि प्रदूषण पर उतना काम नहीं किया गया। और अभी जो ताजा आंकड़ा आया है वो सुनेंगे तो और भी दंग रह जाएंगे। दुनिया के सबसे ज्यादा प्रदूषित शहरों की लिस्ट में 3 Bharat देश के हैं। लिस्ट देखकर आप दंग रह जाएंगे। Swiss group I Q air की ओर से दुनिया के सबसे प्रदूषित शहरों की एक लिस्ट जारी की गई है। इसमें से 3 शहर Bharat के हैं। VIKSIT BHARAT के यात्रा में हमारे देश के हवा की स्थिति काफी खराब है। वायु प्रदूषण का स्तर लगातार खराब होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। अभी ये गंभीर लेवल पर पहुंचने लगा है। इनमें सबसे ज्यादा खराब हालत DELHI की है, अपने देश की राजधानी DELHI की है।
दुनिया के सबसे ज्यादा प्रदूषित शहरों की लिस्ट में दिल्ली पहले नंबर पर है। दिल्ली में जो एक ए क्यू आई का लेवल है 519 पहुंच चुका है। ये काफी गंभीर स्थिति में है। जीरो से 50 तक ए क्यू आई का स्तर सबसे अच्छा होता है और दिल्ली का कितना है? 519। दिल्ली के बाद दुनिया के सबसे ज्यादा प्रदूषित शहरों में PAKISTAN का लाहौर, PAKISTAN का लाहौर है सेकेंड नंबर पर है। यहां पर ए क्यू आई का जो लेवल है दो सौ तिरासी बना हुआ है। लाहौर में भी वायु प्रदूषण का स्तर लगातार खराब होते जा रहा है, माने वहां का वायु प्रदूषण का लेवल बढ़ रहा है। और दुनिया के सबसे प्रदूषित शहरों में कोलकाता का स्थान तीसरा नंबर है। कोलकाता में ए क्यू आई एक सौ पचासी दर्ज किया गया है। यहां पर भी हवा की स्थिति बहुत खराब है। आपको पता है कि सर्दियों की शुरुआत होते ही धुएं की धुंध छाने लगती है, बढ़ने लगता है और फिर क्या होता है आप जानते हैं। लेकिन मैं बता रहा हूं एक report, सीएनएन की report के मुताबिक बिहार का शहर बेगूसराय पिछले साल दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर रहा, रहा है। बे-, बेगूसराय का औसत वार्षिक पीएम जो है 2.5 सांद्रता 118.9 थी, जो डब्ल्यू एच ओ के दिशा निर्देशों से 23 गुना अधिक है। I Q, I Q air ranking में बेगूसराय के बाद गुवाहाटी, दिल्ली और मुल और मुल्लानपुर शहर आते हैं। जो report आई है उसके मुताबिक पूरे BHARAT में 1.3 अरब लोग यानी छियानवे फीसदी आबादी जो है डब्ल्यू एच ओ के दिशा निर्देशों से 7 गुना अधिक वायु गुणवत्ता के साथ रहते हैं। मतलब कुछ लोग रहते हैं अच्छी गुणवत्ता वाले वायु की स्थिति में। मध्य और दक्षिण एशिया वैश्विक स्तर पर माने पूरी दुनिया भर में सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले क्षेत्र थे, जिसमें बांग्लादेश, PAKISTAN, BHARAT और ताजिकिस्तान। 2023 रैंकिंग में शामिल नए देशों में 7 अफ्रीकी देश भी शामिल रहे, जिनमें था बुर्किना फासो, दुनिया का 5वां सबसे प्रदूषित देश, और रवांडा 15वें स्थान पर था। दो, ये सब जो आंकड़े हैं 2023 के। ताजा report में तो INDIA है, बहुत खराब स्थिति है, तीसरे नंबर पर आ गया है BHARAT. BHARAT और PAKISTAN और साथ में बांग्लादेश की हालत बेहद चिंताजनक है। report जो आई है उसके हिसाब से दक्षिण एशिया विशेष चिंता का विषय इसलिए है क्योंकि इसमें से 30 सर्वाधिक प्रदूषित शहरों में से 29 शहर जो हैं वो BHARAT, PAKISTAN और बांग्लादेश के।
नई दिल्ली का स्थान इसमें आया है, छठा स्थान आया है। ढाका का स्थान चौबीसवां स्थान आया है और लाहौर का स्थान पांचवां है। रिपोर्ट रिपोर्ट जो आई है उसमें केवल 10 देशों और क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता को स्वस्थ श्रेणी में रखा गया है। मतलब कौन कौन से देश हैं जहां पर वायु गुणवत्ता अच्छी है? वो देश है Finland, Estonia, Puerto Rico, Australia, New Zealand, Bermuda, Grenada, Iceland, Mauritius और फ्रेंच पोलिनेशिया। आपको जानकर हैरानी होगी कि रिपोर्ट में जो पाया गया है कि चीन ने प्रदूषण के स्तर में गिरावट के पांच साल के रुझान को उलट दिया है। मतलब पहले स्थिति चीन की खराब थी, दुनिया की सबसे खराब वायु गुणवत्ता के वैश्विक रैंकिंग में चीनी शहर सबसे ज्यादा थे पहले, लेकिन पिछले एक दशक में, पिछले दस साल में स्वच्छ वायु नीतियों ने चीजों को बेहतरी के लिए बदल दिया है। चीन काफी बदलाव लाया है स्वच्छता में और वायु गुणवत्ता में। आईक्यू एयर की रिपोर्ट के अनुसार पिछले साल बीजिंग में घना धुआं लौट आया था, मतलब धुंध छा गया था, जहां नागरिकों ने वार्षिक औसत पीएम 2.5 सांद्रता में 14 परसेंट की वृद्धि का अनुभव किया था। चीन का सबसे प्रदूषित शहर होटन रैंकिंग में चौदहवें स्थान पर सूचीबद्ध था, माने पहले ये स्थिति थी, लेकिन 10 साल में वहां पर स्थिति पलट गई। वहां की सरकार ने काम किया, हमारे यहां की तरह नहीं, ट्रिलियन इकोनॉमी, VIKSIT BHARAT का संकल्प। अब आपको एक और जानकारी बताते हैं कि खराब हवा, दूषित पानी, इससे 20 लाख से ज्यादा जिंदगी हर साल खत्म हो जाती है। हम सबको पता है कि हर इंसान को सांस लेने के लिए हवा की जरूरत होती है और पीने के लिए पानी चाहिए, मगर Bharat में साफ हवा और शुद्ध पीने का पानी नसीब होना आज एक बहुत बड़ी चुनौती बन गया है। VIKSIT BHARAT की कहानी मैं आपको सुना रहा हूं। खासकर बड़े शहरों में जहां ज्यादा आबादी रहती है, घनी आबादी रहती है, यहां करोड़ों लोग साफ हवा और साफ पानी पीने के लिए वंचित हैं, उनको नहीं मिलता है, मुहैया नहीं करा पाती है सरकारें, और हर साल लाखों लोग मौत की नींद सो जा रहे हैं। इन सब खबरों पर किसी का ध्यान नहीं जाता है, कोई सोचता भी नहीं है। सरकारें सिर्फ बयानबाजी करके मीडिया हेडलाइन मैनेजमेंट कर लेती है, बात खत्म हो जाती है। आपको पता है Bharat में खराब हवा की वजह से हर साल 1.6 मिलियन यानी 16 लाख मौतें होती है।
99 फीसदी से ज्यादा भारतीय डब्ल्यू एच ओ की हेल्थ गाइडलाइन से पांच गुना ज्यादा पीएम 2.5 के साथ खराब हवा में सांस लेने के लिए मजबूर हैं। 16 लाख मर, मर जाते हैं। किसी को चिंता नहीं है, न मीडिया को, न सरकार को, न किसी को नहीं। मैंने अभी आपको बताया था कि कितने अरब खरब में आपको इलेक्ट्रोल बॉन्ड के जरिए पॉलिटिकल पार्टी को चंदा मिलती है ताकि वो चुनाव लड़े, सत्ता में आए और फिर सरकार बना करके राज करें। लेकिन कैसे ये जो सबसे बड़ी चुनौती है, वायु प्रदूषण, साफ पानी, साफ, अ, हवा, इसके बारे में कोई नहीं बात करता है, कोई नहीं बात करता है। और अभी एक क्लाइमेट एक्टिविस्ट सोनम वांगचुक आपको लद्दाख में पिछले 15 दिन से हड़ताल पर इसलिए हैं कि उनको चिंता है कि जो क्लाइमेट को की सुरक्षा के लिए लद्दाख को छठी अनुसूची में शामिल किया जाना बहुत जरूरी है, नहीं तो कॉरपोरेट यहाँ आएंगे और वो माइंस के जरिए, तमाम खनन के जरिए यहाँ जो ऊर्जा उत्सर्जित होगा उससे ग्लेशियर, ग्लेशियर पिघलेगा, फिर पानी का संकट सिर्फ लद्दाख में नहीं होगा बल्कि पूरे देश में आने वाला है। हर रोज एक वीडियो बनाते हैं क्लाइमेट एक्टिविस्ट सोनम वांगचुक और बताते हैं सरकार को कि आप लद्दाख को बचाइए, लद्दाख को बचाइएगा यानी देश को बचाइए, बचा पाएंगे आप। लेकिन सरकारें तो दूर की बात है, हमारे देश की मीडिया भी इस खबर को बचाने से, बताने से, अ, मुंह मोड़ करके छुपी हुई है। पता नहीं क्यों छुपी हुई है। लेकिन ये जो मैंने अभी आपको आंकड़े बताए, ये अपने आप में चौंकाने वाले इसलिए हैं क्योंकि आने वाला कल इससे भी भयावह स्थिति लाने वाला है। अगर समय रहते सरकारें या हम आप कोई ठोस पहल ना करें, सिर्फ नारा लगाने से कि VIKSIT BHARAT का ये संकल्प है और हमारी अर्थव्यवस्था तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगी, लेकिन साफ पानी, साफ हवा की बात नहीं करना राजनीतिक दलों की एक क्या मजबूरी है, समझ में नहीं आता है। लोगों की जानों, जाने की चिंता जो है, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के आपको मैनिफेस्टो में ये बातें प्रमुखता से नहीं बताई जाती है कि हम आएंगे तो ये करेंगे और प्रदूषण लेवल घटाएंगे। बातें होती है कि हम फ्री आपको राशन पानी देंगे, हम नौकरी देंगे, लेकिन जीने की जो सबसे बड़ी वजह होती है साफ पानी, साफ हवा, उसकी चर्चा कहीं नहीं होती। इस खबर को आप और भी तरीके से ढूंढिए, देखिए, क्योंकि हमारा काम है उन खबरों को बताना जिसको सरकार छोड़ देती है, मीडिया नहीं बताती। ये अपने आप में एक बड़ी खबर है कि हमारे देश का जो प्रदूषण का जो स्तर है लगातार बढ़ते जा रहा है और दुनिया में जो लिस्ट बन रही है उसमें Bharat तीसरे स्थान पे आ गया है। पहले स्थान पर बांग्लादेश और दूसरे स्थान पर PAKISTAN. हमारा यही लेवल है क्या? VIKSIT BHARAT का लेवल क्या यही हो सकता है? क्या यही होना चाहिए? आप अपना फीडबैक हमें कमेंट के जरिए जरूर दीजिए। नमस्कार।